नमस्कार सभी को स्वागत है आपका neha educator चैनल में। Rajasthan Gk के स्पेशल सीरीज में हम राजस्थान जीके के बेस्ट क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। इसका Pdf आपको दिए गए लिंक जो है उस पर मिल जाएगा, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आप Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो है, पुस्तक वीर विनोद किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। तो सूर्यमल मिश्रण की जो रचना है वो कौन सी है? वंश भास्कर। केसरी सिंह बारहठ की है चेतावनी रा चुंगटिया। और फिर हम बात करें श्यामल दास की जो रचना है वो कौन सी हो जाएगी? वीर विनोद। और गौरीशंकर ओझा की जो रचना है वो है राजपूताने का इतिहास। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन जो है वो कौन सा है? वो जाएगा श्यामल दास की रचना है वीर विनोद। अगला प्रश्न है, मेसोलिथिक शब्द का वास्तविक शाब्दिक अर्थ है। तो मेसोलिथिक का शाब्दिक अर्थ है मध्य पाषाणकालीन युग। निम्नलिखित में से कहाँ के शासकों द्वारा रावल तथा महारावल की उपाधियाँ जो ग्रहण की गई थी? तो रावल और महारावल की उपाधियाँ जो है डूंगरपुर राज्य द्वारा जो है ग्रहण की गई थी यहाँ के शासकों द्वारा। तो सेकंड ऑप्शन जो इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, कोटा राज्य का संस्थापक निम्न में से कौन था? राव माधो सिंह। निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने सवाई जयसिंह को राज राजेश्वर की उपाधि से विभूषित किया? मोहम्मद शाह ने। तो सवाई जयसिंह को राज राजेश्वर की उपाधि मोहम्मद शाह ने दी थी। निम्नलिखित जोड़ों में कौन सा सुमेलित नहीं है? राणा प्रताप सिसोदिया, जसवंत सिंह राठौड़, महाराणा हमीर गुहिल और जो राजा मानसिंह है वो कछवाहा राजवंश से है, कछवाहा। तो यहाँ पर जो सुमेलित नहीं है वो है आपका सेकंड ऑप्शन। अगला यहाँ पर प्रश्न है, यहाँ कुछ युद्धों की सूची दी गई है जो मध्यकालीन राजस्थान में लड़े गए थे, तो उनका काल क्रमानुसार आपको बताना है। सबसे पहले हम बात करें तराइन का युद्ध जो लड़ा गया था वो कब लड़ा गया था? ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया था और ये लड़ा गया था पृथ्वीराज तृतीय के बीच और जो मोहम्मद गोरी है उसके बीच लड़ा गया था। और इसमें प्रथम युद्ध में विजय हुई थी पृथ्वीराज तृतीय की और दूसरा जो ग्यारह ग्यारह सौ बानवे में हुआ था उसमें विजय हुई थी मोहम्मद गोरी की। दूसरा यहाँ पर बात करें खानवा का युद्ध जो लड़ा गया था वो 16 मार्च 1527 में लड़ा गया था।
और राणा प्रताप और बाबर के बीच ये युद्ध लड़ा गया था। अगला जो है सुमेल का युद्ध, गिरी सुमेल का युद्ध, ये लड़ा गया था 1544 में और ये पाली के जैतारण स्थान पर हुआ था। और ये किसके बीच हुआ था? तो ये राव मालदेव और शेरशाह सूरी के बीच में लड़ा गया था और जो इसमें राव मालदेव के जो सेनापति रहे थे जेता और कुंपा। अगला जो यहाँ पर युद्ध की बात की गई है भटवाड़ा। भटवाड़ा का युद्ध लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ में और सत्रह सौ इकसठ में ये लड़ा गया था जो महाराज माधो सिंह और कोटा के महाराज शत्रुसाल सिंह के बीच में ये लड़ा गया था भटवाड़ा का युद्ध। तो अब आप इन जो आपको समय पता चल गया है, अब उसके बाद आप काल क्रमानुसार इसको बता सकते हैं कौन सा ऑप्शन जो है राइट होगा। तो काल क्रमानुसार बताना है। तो सबसे पहले पहला ग्यारह सौ इक्यानवे में, फिर पंद्रह सौ सत्ताईस, फिर पंद्रह सौ चवालीस, फिर लास्ट में हुआ। तो यहाँ पर पूरा सीक्वेंस में ही दिया गया है, तो दूसरा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। RPSC और स्टेट एग्जाम तैयारी के लिए जो राजस्थान की जितनी भी वैकेंसीज यहाँ पर है, RAS 2021 foundation course Unacademy platform पर अवेलेबल है। राजस्थान एसआई का, रीट लेवल फर्स्ट और सेकंड का, पटवार का, एसीएफ का, राजस्थान कांस्टेबल का। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। RAS 2021 फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन करने के लिए बाकी जो अदर कोर्सेज अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप जो इसके की फीचर्स हैं, स्टडी फ्रॉम होम है और आप पर डे सत्रह रुपये में ये आप कोर्स जो है देख सकते हैं, अच्छी तैयारी आप कर सकते हैं। लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस यहाँ पर होते हैं, structure live and free special classes और पेमेंट के लिए ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो यहाँ पर टॉप एजुकेटर्स जो RPSC के हैं, जीसी जाकर, कपिल चौधरी सर, और हम बात करें इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं एक महीने के लिए, तीन महीने के लिए, छः महीने के लिए, बारह महीने के लिए, चार ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। और साथ साथ अगर आप एक अगर आप एक बार में ख़रीदते हैं तो साथ में आपको एक ही एग्ज़ाम के लिए नहीं, आपकी जो RPSC के जितनी भी आप परीक्षाओं के लिए जो कोर्सेज़ हैं वो सभी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाएगा, जिसका कूपन आपको रेफरल कोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं। ऐसे आपको ये कोड जो है अप्लाई कर देना है। उसके बाद आपको ये जो कोर्स आपको मिलेगा Unacademy लर्निंग ऐप पर, तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर से ये ऐप डाउनलोड कर लेना है, जिससे कि आप ये कोर्सेज देख पाएँ। साथ ही साथ हम बात करें इसमें जो लाइव क्लासेस होती हैं तो आप मोबाइल में देख सकते हैं और बाद में जो रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं उनको आप देख सकते हैं। नोट्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड होते हैं। तो जिस जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं राजस्थान के, तो सभी एग्ज़ाम्स की यहाँ पर जो कोर्सेज़ हैं वो आप चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आर एस दो हज़ार इक्कीस फाउंडेशन कोर्स को ज्वाइन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर जो है इस लिंक के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। और ये जो आपका कोर्स है आर एस की जो टॉप एजुकेटर्स है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित स्थानों में से उनके आगे किले दुर्गों के नाम कौन सा युग्म सही है? तो शेरगढ़ जो है यहाँ पर बिल्कुल आ, सही है। इसका दूसरा शेर कोशवर्धन भी है, ये कहाँ पर है? बारह में। इसके अलावा हम बात करें मेहरानगढ़ दुर्ग जो है कहाँ पर है? जोधपुर में। सोनारगढ़ दुर्ग जो है जैसलमेर में जो है, और जूनागढ़ बीकानेर में। तो यहाँ पर ये सीक्वेंस होगा। और कौन सा युग्म सही था वो शेरगढ़ और कोशवर्धन। अगला प्रश्न है, संत पाबू जी के शिष्य मुख्यतः हैं, तो उन्हें इन्हें जो ऊँटों का देवता भी कहा जाता है और रेबारी इनके मुख्यतः शिष्य हैं। राणा कुंभा को निम्नांकित वाद्य यंत्रों में से किसमें दक्षता शामिल हासिल थी? तो वीणा बजाने में इनको जो है दक्षता हासिल थी। अगला प्रश्न है, कोटा चित्रकारी शैली की विषय वस्तु मुख्यतः है, तो शिकार के दृश्य। अगला प्रश्न यहाँ पर है, सूची प्रथम को सूची द्वितीय को मिलाइए, नीचे दिए गए कोड के अनुसार सही उत्तर का चयन कीजिए। शेख हमीदुद्दीन मीठे महावली, तो यहाँ पर इनका स्थान से संबंधित आपको बताना है, तो कौन से स्थान से ये संबंधित है? तो सबसे पहले ये संबंधित है गागरोन झालावाड़ से। मौलाना जियाउद्दीन संबंधित है जयपुर से। शेख नजमुद्दीन संबंधित है फतेहपुर से, और शेख बाबा इसहाक खाटू। तो यहाँ पर जो आ, सही सीक्वेंस जो दिया गया है यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में दूसरा, पहला, चौथा और तीसरा। कौन सा जो है इसमें जल दुर्ग का उत्तम उदाहरण है? तो गागरोन जो है जल दुर्ग का उदाहरण है, और गागरोन कहाँ है? झालावाड़ में। अगला है, एक शासक एक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित है? तो ये संबंधित है गागरोन से। अगला प्रश्न जो है, ये पिछला प्रश्न डिलीट हो चुका है। सीताबाड़ी का प्रसिद्ध मेला किस जिले में लगता है? तो बारह जिले में लगता है सीताबाड़ी का मेला।
चैम्बर ऑफ प्रिंसेस का प्रथम चांसलर कौन था? गंगा सिंह। भरतपुर एवं अलवर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधियां कब की थी? तो सितंबर नवंबर 1803 में भरतपुर अलवर में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधियां की थी। अगला प्रश्न यहाँ पर है, राजपूत एजेंसी की स्थापना डैश में और कब जो हुई थी और कहाँ पर हुई थी? 1832 में अजमेर में हुई थी राजपूताना राजपूताना एजेंसी की स्थापना। तो यहाँ पर हम बात करें मेवाड़ प्रजामंडल, ये क्वेश्चन जो है आपका डिलीट हो चुका है क्योंकि ऑप्शन सही नहीं दिए गए थे, तो आप ध्यान रख सकते हैं। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना जो है 1938 में की गई थी माणिक्यलाल वर्मा द्वारा। अगला प्रश्न यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के कृत्य से दुगनी विभत्स कांड बताया है? तो ये बताया है नीमूचना घटना जो कि मई 1925 में हुई थी और ये है कहाँ पर? अलवर में। प्रसिद्ध एक ही आंदोलन का नेतृत्व किया गया था मोतीलाल तेजावत द्वारा। और संप सभा की स्थापना किसने की थी? गोविंद गिरी ने। नव राजस्थान को राजधानी का मुद्दा हल करने हेतु एक कमेटी का जो है गठन किया गया था, तो यहाँ पर ये जो है आपका क्वेश्चन डिलीट हो चुका था। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल में राजस्थान का जैसलमेर जिला धौलपुर जिले से कितना बड़ा है? तो सबसे बड़ा और सबसे छोटे जिले में कितने गुना का यहाँ पर अंतर है, कितना बड़ा है? तो ये जो है वो आपका बारह पॉइंट छः छः गुना धौलपुर से बड़ा है। अगला प्रश्न यहाँ पर है अरावली की चोटियों से। तो अरावली से संबंधित कुछ फैक्ट्स आप ध्यान रख सकते हैं। अरावली का जनक किसे कहा जाता है, प्रश्न पूछा गया है। तो अरब सागर को अरावली का जनक कहा जाता है क्योंकि अराव जो अरब सागर है वहाँ में इसकी जो जड़ें हैं, साथ में अरावली की जो टोटल लंबाई है गुजरात से लेकर के रायलसीमा तक की, तो वो है छः सौ बानवे किलोमीटर, लेकिन राजस्थान में हम बात करें तो 550 किलोमीटर तक ही है। और ये आप ध्यान रख सकते हैं। साथ ही साथ जो अरावली का क्षेत्रफल है वो राजस्थान के क्षेत्रफल का केवल 9% है और यहाँ पर जो जनसंख्या निवास करती है वो 10% जनसंख्या निवास करती है।
यहाँ पर जो है चोटियों की उनकी ऊंचाई के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो तो सबसे पहले आपको इन सभी चोटियों की जो है ऊंचाई यहाँ पर पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले जरगा पर्वत की जो ऊंचाई है वो कितनी है? चौदह सौ इकतीस मीटर जो है जरगा पर्वत की ऊंचाई है। फिर यहाँ पर अचलगढ़ जो दिया गया है, अचलगढ़ की ऊंचाई तेरह सौ अस्सी। फिर यहाँ पर कुंभलगढ़ दिया गया है, कुंभलगढ़ की यहाँ पर बारह सौ चौबीस मीटर। और फिर है रघुनाथगढ़ जो कि कहाँ पर है? सीकर में। तो रघुनाथगढ़ की जो ऊंचाई है वो कितनी है? एक हज़ार पचपन मीटर। तो यहाँ पर अवरोही क्रम में बताया गया है, तो बड़े से छोटे की ओर यहाँ पर आना है। तो इनको देख कर क्या बता सकते हैं कि कौन सा जो है राइट ऑप्शन यहाँ पर है। तो पहले जरगा अचलगढ़, फिर कुंभलगढ़, फिर रघुनाथगढ़। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार को सही रूप से दर्शाता है? तो अक्षांशीय है तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तर से, देशांतरीय यहाँ पर है उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्व। सेकंड ऑप्शन। अगला प्रश्न है, संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप भारत के निम्नलिखित में से किस उच्चावच प्रदेशों का हिस्सा है? तो ये है उत्तरी बृहत मैदान और प्रायद्वीपीय पठार का ये हिस्सा है। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन सा पठार अरावली पर्वत से संबद्ध नहीं है? तो लसाड़िया का पठार कहाँ पर है? उदयपुर में। और उड़िया का पठार जो स्थित है सिरोही में। भोराट का पठार जो है वो कहाँ पर स्थित है? कुंभलगढ़ और गोगुंदा के मध्य जो है भोराट का पठार स्थित है। बघेलखंड जो है एमपी का है। तो यहाँ पर जो अरावली की श्रेणी से नहीं है वो कौन सा हो जाएगा? बघेलखंड। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। तो ये कुछ प्रश्न हमने इस वीडियो में कवर किए हैं, इनका Pdf आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा। उससे पहले के जितने भी वीडियोस हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के 2015 से लेकर 2020 तक के जितने भी पेपर है उनका सॉल्व सोल्यूशन के साथ जो Pdf है वो अवेलेबल है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, फाइल्स में आप चेक कर सकते हैं सर्च करके।
आर एस फाउंडेशन कोर्स को ज्वाइन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, रेफर कोड आपको दिया गया है, वहाँ से आप टेन परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हैं। और ये जो कोर्स है आपका राजस्थान के टॉप एजुकेटर्स द्वारा जो लाया जा रहा है, इसको आप ज्वाइन करके अपनी तैयारी बेहतरीन कर सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में इतना ही। कोई भी क्वेरी हो इन क्वेश्चंस को लेकर के वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और प्लेलिस्ट जो है RPSC के क्वेश्चन पेपर्स की और जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के क्वेश्चन पेपर की दोनों आपको आई बटन पर मिल जाएगी, तो वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं, नहीं चैनल विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में सारी प्लेलिस्ट जो है अवेलेबल है हर एक सब्जेक्ट के लिए जितने भी चैनल में अभी तक हैं। So thank you.